हलो स्टुएंट्स हमारे आज की इस न्यू वीडियो में आपका स्वागत है अगर आप हमारे चैनल पे ने हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए ताक के हमारे सभी वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहें तो चलिए इस वीडियो को start करते हैं मैंने यहाँ पर AutoCAD का 2023 वर्जन open कर लिया है यहाँ पर सबसे पहले हम एक plan draw करेंगे single room का plan हम यहाँ पर draw करने वाले हैं तो चलिए start करते हैं अपने plan को start करने से पहले मैं कुछ settings कर लेता हूँ like UN enter for unit setting तो unit मैं use करने वाला हूँ यहाँ पर feed inches तो मैं inches यहाँ पर रख देता हूँ और यहाँ पर architectural unit मैं select कर लेता हूँ तो यह दो setting units में कर लेना है आपको ok करना है यहाँ पर उसके बाद toggle button से आपको grid mode को off कर देना है dynamic input को on रखना है ortho mode को on रखना है और यह दोनो button on रखने है यह object snap में यहाँ पर arrow पर click करके आपको यह सारे buttons on कर लेने है और उसके बाद आप अपने drawing को start कर सकते हैं तो चलिए हम यहाँ पर plan draw करना start करते हैं आप चाहाँ तो line से start कर सकते हो shortcut है L enter L enter करना है आपको line start कर लेनी है यहाँ पर click करके अब जिस direction में भी आप अपने cursor को ले कर जाएंगे उस direction में आपकी line draw होगी first click करना है और direction देना है direction देने के बाद आपको यहाँ पर feet और inches में value डालनी है यहाँ पर मैं डाल देता हूं लगबग 15 by 12 का मैं यहाँ पर room draw करने वाला हूं तो horizontal रहेगा 15 तो मैं आप पर 15 feet के लिए single apostrophe आपको डालना ज़रूरी है और अगर inch करना है आपको तो double apostrophe आपको डालना ज़रूरी है तो single apostrophe मैं 15 feet कर देता हूं enter करते ही यहाँ पर line draw हो जाएगी तो enter या फिर space bar आप press कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं space bar प्रेस करता हूं अब आपको line को उपर की direction में लेके जाना है देखिए हमारी छोटी सी यहाँ पर line दिखाई दे रही है यह छोटी सी line हमारी 15 feet की है आपको लग रहा होगा कि 15 feet की इतनी छोटी line बट ऐसा नहीं है आपको यहाँ पर cursor से scroll करके से zoom in कर लेना है ताकि यह line जो हमारी अब बड़ी नजर आए देखिए यह बड़ा हो गया तो zoom in, zoom out करके आप line को बड़ा या छोटा कर सकते हो अगर आपके drawing में यह छोटा या फिर बड़ा नजर आ रहा हो ठीक है तो मैं 15 का draw कर लिया अब उपर की तरफ मैं 12 feet के लिए feet का symbol डाल दूँगा enter अब इस direction में again 15 और single apostrophe enter और close करने के लिए मैं यहाँ पर click कर दूँगा यह close हो जाएगा देखिए यहाँ पर end point मिल रहा है तो click करते हैं और इसके button press करते हैं तो यहाँ पर देखिए हमारा एक rectangle draw हो गया है यह जो rectangle है 15 by 12 का room का interior dimension है ठीक है इसके walls आएंगे वो इस line के बाहर आएंगे तो wall की ठिकने जो हम रखने वाले हैं वो है यहाँ पर 9 inches तो 9 inch की wall मैं यहाँ पर डाल देता हूँ 9 inch की wall के लिए हम offset करने वाले हैं पर o enter offset के लिए o enter करना है offset distance अब यहाँ पर आपको डाल देना है offset distance मैं डालूँगा यहाँ पर 9 inches तो inches का symbol यहाँ पर डालना ज़रूरी है enter press करना है और अब आप देखिए यहाँ पर line को click कर सकते हो और जिस direction में आपको line चाहिए उस direction में अपने cursor को ले जाकर click कर सकते हो तो मैं इस direction आउटर की तरफ click कर देता हूँ यह एक हो गया फिर से उपर के line पे click, उपर click इस line पे click, इस side में click इस line पे click, नीचे की तरफ click यह देखिए 9 inch की हर तरफ हमने offset कर लिए इसी तरह आपको multiple offset चाहिए तो आप यहाँ पर click करके इस तरह से click कर सकते हो repeated click करेंगे तो इस तरह से यह offset आता जाएगा skip करता हूँ मैं यहाँ पर यह extra lines को select कर लेता हूँ click करके और इसे delete कर देता हूँ तो देखिए यह हमारे delete हो गए यह हमारे walls तो draw हो चुके हैं बट इनके corners जो है वो यहाँ पर gap शो कर रहा है तो इन corners को कैसे join करेंगे एक तो तरीका है आपके पास इस line को select करें और यहाँ पर grip है इसको बढ़ाएं इस तरह से आप बढ़ा सकते हो इस पर click करके इस तरह से आप बढ़ा कर सकते हो इसके लिए shortcut है आपको fillet का use करना है आपको fillet command का f enter f enter press करना है fillet radius set कर देनी है 0 radius कैसे 0 set करेंगे तो यहाँ पर आपको radius पर जाना है और यहाँ पर 0 enter करना है और यहाँ जीरो ही set है यहाँ पर दिखा रहा है but again हम 0 enter कर देते हैं 0 radius set हो गया अब इस पर click और इस पर click दोनों में देखिए यहाँ पर corner joint हो गया इसी तरह यहाँ पर भी करेंगे zoom in zoom out से इस तरह से आप page को control कर सकते हो जहाँ पर भी आपका cursor होगा वहीं पर यह zoom in होगा याद रखिए आप cursor side में रखोगे तो यह side में ही zoom होगा देखिए इस तरह से cursor को जहाँ पर भी रखेंगे वहीं zoom होगा ही ठीक है और pan करना है जैसे page को side में लेना है तो इस तरह से आप middle mouse button को press कर सकते हैं तो autocad यूज़ करने के लिए आपके पास mouse जो होना चाहिए वो button वाला होना चाहिए scroll button भी यहाँ पर press होना चाहिए ठीक है तो इस तरह से तो अब हम इसे यहाँ पर corner को F enter कर देते हैं और multiple इस बार multiple मैं click कर दूँगा यहाँ पर ताके मैं एक से ज्यादा बार इस command को continue यूज़ कर पाऊँ पिछले बार single time यूज़ हुआ था और exit हो गया था तो देखिए यहाँ पर हमारा single room create हो चुका है अब यहाँ पर हमें next step में क्या करना है first step होता है walls create करना second step है आपको openings create करनी है doors की ओके तो जितने भी doors है सारे doors की opening create कीजिए इस plan में single door दिखाने वाला हूँ यहाँ पर right side में तो doors की opening के लिए मैं देखिए क्या करता हूँ यहाँ पर मैं एक line ले लूँगा L for line L enter इस point से इस point तक एक line click करके draw कर दूँगा याद रखिए कि lines को हम click करके भी draw कर सकते है L for line click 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 इस तरह से हम click करके भी draw कर सकते है without any dimension तो मैं इसे delete कर देता हूँ अब यहाँ पर एक line मैंने draw कर ली है अब इसे मैं offset कर दूँगा यहाँ पर O for offset shortcut हमने use किया था O enter और जो main door की width होती है वो generally 3 feet के करीब होती है या फिर साढ़े 3 feet भी आप रख सकते हो 3.5 feet तो मैं यहाँ पर 3.5 feet रख देता हूँ 3.5 feet enter 3 feet 6 inch तो यहाँ पर click करके इस तरह से हम offset कर लेंगे Escape कर दूँगा यहां पर opening के लिए हमें इस line को यह पर trim करना होगा त्रिम करके remove करना होगा यह जो line से दोनों इन्हें remove करना है tr double enter करने के बाद देखेए इस line पे जाएंगे तो यह half trim हो जाएगा तो इस line पे जैएंगे तो अगर ऐसा नहीं है, अगर हम delete करेंगे, उसके लिए हम अगर line को select करते हैं, तो पूरी line select होगी, और delete करने पर पूरी line delete होगी, तो ये delete का function है, trim से क्या होता है, बस हमारे next line तक, next intersection तक ये delete हो जाता है, tr double enter, और बस click किजिए, next intersection यहाँ पर है, ये delete हो जाएगा, तो ये automatically delete हो जाएगा, मगर याद रखिए कि इस line को यहाँ पर रहने दीजिए फिलाल, क्यूंकि ये हमारे plan की boundary है, ये boundary है, यहाँ से अगर हम बाहर देखे, तो यहाँ पर हमारा ground होगा, तो ground और हमारे floor के बीच में एक line दिखाना ज़रूरी है, क्यूंकि यहाँ पर height का difference आता है, ground के height में और floor के height में difference आएगा, तो यहाँ पर हमें stairs भी यहाँ पर बनाने पड़ेंगे, अब चलिए next step करते हैं, हमारे openings create हो गए door के, a single door है इसमें, तो एक opening हमने बना दिया है, next जो हमें काम करना है, वो windows को यहाँ पर draw करना है, wall के center में fit करना है, तो wall का center हमें मिलेगा कैसे, तो wall का center यहाँ पर find करना बहुत ही आसान है, क्योंकि यह line अगर देखे, तो इसका center हमें मिल जाया काराम से, और इसी center में हमें window draw करनी है, तो हम क्या करेंगे, L for line ले लेंगे, L enter, और इस point से, इस point तक एक line draw करेंगे, escape करेंगे, यह line हमारी center है window की, अब दोनों side में windows के half-half distance को हम लोग offset करतेंगे, O enter, half distance कितना समझों हमें 4 feet की window रखनी है, तो 2-2 feet आप offset कर सकते हो, 5 feet की window में die-die-fit आपको offset करना होगा, 5 feet की window रखने वाला हूँ, तो 2.5 feet मैं यहाँ पर fit का symbol डाल देता हूँ, enter करता हूँ, अब यहाँ पर line को click करेंगे, और उपर click करेंगे, इस line पर click करेंगे, और नीचे click कर देंगे, तो देखिए, यह दोनो boundary ड्रा हो गई, escape करते हैं यहाँ पर, अब एक line ले ले लेना है, simple L for line, और एक बीच में एक line ड्रा कर लेनी है, यह हमारी window हो गई, आप चाहो तो बीच की line यहाँ पर delete कर सकते हो, तो यह हमारी center में विलकुल window हो गई, अब इस window के लिए हमें भी draw करना होगा, छजज़ा तो होगा ही window है तो मतलब, यह outer का window है, तो यहाँ पर छज़ा देना ज़रूरी है, तो छज़ा ड्रा करने के लिए हम यहाँ पर polyline का use करेंगे, PL for polyline, ओके, तो PL प्रेस करता हूँ मैं, PL enter, और यहाँ पर देखिए, इस point से शुरू करूँगा, इस point से बाहर की तरफ, इस point से बाहर की तरफ हमें आना है, यहाँ पर 4 inch या फिर 6 inch, तो 6 inch मैं आ जाता हूँ, 6 inch, enter, इस direction में मैं आ जाता हूँ, यहाँ पर 1.5 feet, 1.5 feet, enter, इस direction में हम लोग चल जाएंगे, यहाँ पर, यह हमारी window जो है, यह 5 feet की है, तो हमें यहाँ पर 6 feet का यह line draw करना होगा 6 feet 6 feet enter क्यों 6 feet ये कैसे आया तो देखे window हमारी 5 feet की यहाँ पर 6 inch का gap यहाँ पर 6 inch का gap means 1 feet हो गया तो 5 plus 1 feet 6 feet का यहाँ पर हमारा चजज़ा आगया अब यह जो चज़़ा हमें नजर आ रहा है इसको हमें dotted में दिखाना है हमें दिखाना है आपको पता होगा rule यह जो चज़़ा है उसे हम hidden दिखाएंगे ठीक है तो इसको hidden दिखाने के लिए क्या करना होगा यहाँ पर हमें जाना होगा देखे प्रॉपर्टीज में यहाँ पर देखे बाइलियर others में जाना होगा others में जाने के बाद load करना होगा और load में यहाँ पर आपको hidden का type धूणना होगा देखे यहाँ पर hidden type हमें मिल गया ok करते हैं इस list में आपका hidden एक type add हो जाएगा ok करना है अभी हमने बस यहाँ पर type को add किया है देखे इस list में add किया है apply कैसे करेंगे इस polyline को select करेंगे एक click में select हो जाएगा यहाँ पर जाकर आपको hidden कर देना है यह देखे आपका hidden हो गया इसको आप चाहो तो color भी कर सकते हो मैं यहाँ से color भी कर देता हो देखे इस तरह से जो भी color आपको चाहिए आप कर सकते हो इसी तरह से अब मैं यहाँ पर window को भी चाहूँ तो window को भी color कर सकता हूँ इस तरह से तो यह हमारा window complete हो चुका है अब इस window को हम यहाँ पर mirror करके इस side में भी copy कर सकते हैं तो mirror कैसे करेंगे इस select करूँगा इस तरह से देखे आपको left to right select करना है right to left नहीं करना है left to right select करना है सिर्फ window select होगा right to left select करेंगे तो walls भी select हो जाएंगे तो यहाँ पर इस तरह से आपको select कर लेना है escape करके और अब इस वे mirror करना है mirror के लिए shortcut है MI, MI enter MI enter उसके बाद एक center line देने होगी तो center line के लिए मैं देखे यहाँ पर midpoint पर click करता हूँ midpoint से उपर और एक नीचे click enter करता हूँ यहाँ पर तो हमारा देखी यहाँ पर दोनो windows यहाँ पर आ गए है एक single window यहाँ पर भी मझे दिखानी है तो इसको मुझे यहाँ पर कैसे लेके आऊँगा तो मैं क्या करूँगा इसको select करूँगा पहले पहले copy करके मैं side में रख सकता हूँ side में रख सकता हूँ copy कैसे करेंगे इसको select कर लिया click करेंगे और click करके यहाँ पर side में click कर देंगे escape करेंगे अब इसे हमें rotate करना होगा ताकि हम इसके इस orientation में लियाए तो इसको select करके rotate करते हैं select ro enter ro enter करना है उसके बाद base point पे click करना है यहाँ पर click करता हूँ मैं और उपर की तरफ click कर देता हूँ तो यह हमारा perfect orientation में आ गया है आप इसे move करके हमें यहाँ पर रखना है आप इस move करके कैसे रखेंगे देखिए सबसे पहले तो आपको इसको select करना है इस तरह से m for move कर लेना है m enter m enter करने के बाद इसका midpoint से इसको base point लेना है midpoint कैसे लेंगे देखिए यह point जो है इसको track करेंगे plus यह point track करेंगे दोनों point को जब आप track करोगे तो यहाँ पर आपको intersection मिलेगा midpoint मिलेगा ठीक है यह थोड़ा सा आपके लिए complicated हो सकता है बट करना क्या है बस अपने cursor को इसके midpoint पे लेके जाना है नीचे आना है और फिर इस point पे जाना है और side में आ जाना है और दोनों के intersection यहाँ पर देखिए तो door fit करने का तरीका क्या है कि आप simple यहाँ पर एक circle लेके भी draw कर सकते हैं यहाँ पर जैसे कि मैं line ले लेता हूँ L for line L enter और यहाँ पर एक line इस तरह की draw कर लेता हूँ 3.5 feet की 3.5 feet enter यह हो गई हमारी और directly मैं इस तरह से एक triangle यहाँ पर draw कर सकता हूँ यह इस तरह का भी आप रख सकते हो इसे आप color कर सकते हो यहाँ पर red color कर दिया तो यह हमारा door fit हो गया यहाँ फिर आप यहाँ पर एक circle draw कर सकते हो C for circle, C enter circle का center पहले देना है यहाँ पर center देना है और यहाँ तक कि आपको radius देनी है आप इसको trim कर देना है TR double enter यहाँ पर trim हो जाएगा और यह वाला portion भी trim और अगर आप इसको चाहो तो इसको red आप कर सकते हो तो यह door आप बना सकते हो इस तरह का simple या फिर ready made door भी auto guide में आपको मिल जाता है आपको just यहाँ पर control plus 3 प्रेस करना है याद रखिए 3 जो है आप प्रेस करेंगे वो alphabet के उपर जो 3 लिखा हुआ है उस वहाँ से प्रेस करना है right side में जो आपको number नजर आ रहे हैं वो नहीं करना है ठीक है control plus 3 प्रेस करना है यह tool palette जो है यह open हो जाएगा यहाँ पर आपको architecture में चले जाना है और यहाँ पर देखिए door imperial और यहाँ पर नीचे door metric तो imperial का मतलब होता है feet inches में unit feet inches वाला यह वाला ले लिना है click करना है और यहाँ पर रख देना है तो इस तरह से ले लिजिए इसको close कर दीजिए यहाँ से close करने के बाद देखिए इसको हमें straight करना है यहाँ पर तो यह angle में है पहले आप इस पर click कर लिजिए इस पर arrows नज़र आएंगे जो arrows नज़र आ रहे हैं यह grips नज़र आ रहे हैं इनका कुछ ना कुछ function है जैसे कि अगर हम इस arrow पर click करते हैं तो यहाँ पर 30 degree open 45 degree open तो इस तरह से आप कितना open रखना है इसको आप रख सकते हो 90 degree open इस तरह से यह जो arrows हैं इसे आप इनकी direction flip कर सकते हो जिस direction में आपको required है उस direction में इसे कर सकते हो हमें इस तरह का चाहिए प्लस इससे आप इसकी size को भी control कर सकते हो यह आगया अब मैं इसे move करता हूँ M for move, M enter base point आपको दे देना है base point यहाँ पर देना है click करना यहाँ पर और यह point यहाँ पर रख देना है देखिए हमारा door आगया बट door की जो size है वो थोड़ी सी छोटी लग रही है यहाँ पर क्योंकि हमने यहाँ पर जो है 3.5 feet का यहाँ पर door का size रखा है बट यहाँ पर यह जो door है वो कम size का है तो यह maximum size है 3 feet 4 inch का यह size है तो इसको बड़ा करना है तो बड़ा कैसे करेंगे इसको size को तो हम scale कर सकते है scale देखिए कैसे करना है इसको select करना है sc for scale sc for scale enter base point दे देना है यह वाला point उसके बाद देखिए यहाँ पर आप अंदाजे भी कर सकते हो बत अंदाजे हमें नहीं करना है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर reference ले लेंगे reference पर click करके first point again हम base point देंगे second point हम इस door का point देंगे और third point हम देखिए यहाँ पर यह wall का end point देंगे तो यह देखिए scale हो चुका है अब चाहो तो इसको color भी कर सकते हो बट यहाँ से इसका color यह match नहीं होगा यहाँ से अगर करोगे तो यह match color नहीं होगा इसको क्यों नहीं होगा क्योंकि यह जो है यह block है block color आपको layers से change करना होगा अगर layers का change करता हूँ यह देखिए layers है हमारे layers में अगर मैं color change करूँगा तो यह हमारा door का भी color change हो जाएगा easily बट हमें अभी फिलाल layers के बारे में नहीं जाना है तो मैं door को इसी तरह से रहने देता हूं ओके और front में भी मैं एक window लगा देता हूं क्योंकि यहां पर problem क्या आएगी हम इसका elevation जब बनाएंगे तो front में कुछ भी नहीं दिख रहा है यहां पर तो एक window रहना ज़रूरी है तो मैं क्या करता हूं एक window यहां से ले लेता हूं मैं इसको select करता हूं इसको पहले mirror कर दूँगा मैं m i enter अंदाजे मैं यहां पर एक line दे दूँगा select click click enter यह हमारा window आगया अब हम इसको यहां पर fit करेंगे select करता हूं हम है again m4 move m enter बेस पॉइंट को पर जाएंगे ऊपर की तरफ जाएंगे इस पॉइंट पर जाएंगे साइड में आएंगे यह intersection पॉइंट मिल गया अब इस पॉइंट को पकड़के आपको इस wall के center पर डाल देना है यहां पर है तो यह center पर इस तरह से tracking का यूज करके आप windows को fit कर सकते हो तो यहां पर चार windows हमने fit कर दिये ताके elevation और section में भी सारी चीज़े नज़र आएं actual में इतने सारे windows की ज़रूरत यहां पर नहीं है हमने सीखने के लिए यहां पर plan को बनाया है इस लिए अब हम यहां पर यह जो room है इसकी कुछ stairs भी यहां पर डाल देते हैं ताकि यहां पर हमें कोई यहां पर जो height है plinth height उसमें यहां पर हम चड़ सके ठीक है तब मैं यहां पर offset के use करूंगा फिलाल O for offset O enter और 10-inch का मैं trade यहां पर ले लूँगा 10-inch का symbol लूँगा enter करूंगा और इस line पर click नीचे click इस line पर click नीचे click इस line पर click नीचे click तीन steps मैं यहां पर डाल देता हूँ escape करता हूँ अगेन L for line यहां से तो यहां तक मैं कर दूँगा बट थोड़ा सा क्या करना चाहिए हमें इस से बढ़ा रखना चाहिए इसको तो मैं थोड़ा से क्या करूंगा, इसको O for offset कर दूँगा, O for offset, एक feet में ज्यादा रखता हूँ, यहाँ पर stair की width, एक feet enter, तो यहाँ से एक feet, इस line को delete, अब यह line को हमें इस line तक ले के जाना है, तो हम एक तो click करके इस तरह से ले सकते हैं, इस तरह से click करके इसको ले जा सकते हैं, आराम से, बट यहाँ पर EX extend option भी है आपके पास, EX double enter करना है आपको, double enter, double space bar भी press कर सकते हूँ, याद रखिए, AutoCAD में space bar और enter का का काम सेम होता है, तो enter press कीजिए, space bar press कीजिए, यह कोई फरक नहीं पड़ता, तो आप यहाँ पर देखिए, आप मैं यहाँ पर click करता हूँ, easily हो गया, इस तरह से आप extend का भी use कर सकते हैं, इसी तरह मैं एक line ले ले लेता हूँ, यहाँ पर L4 line, यहाँ से तो इस तरह से एक line draw करता हूँ, escape, EX double enter, EX double enter, और यहाँ पर इस तरह से click कर दूँगा, यह extend हो जाएगा, shift press and hold करूँगा, और इस portion को trim भी कर सकता हूँ, आपने extend लिया हो, और आपने shift press hold किया, तो यहाँ पर आप उसे trim भी कर सकते हो, ठीक है, यहाँ पर भी trim कर सकते हो, shift छोड़ दिया, extend कर सकते हो, shift press किया, trim कर सकते हो, तो इस तरह से extend और trim एक साथ हाँ कर पाएंगे, तो यह हमारा stair भी यहाँ पर बन चुका है, अब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, हमारा यह एक room बना है, तो इसकी plinth भी होगी, तो plinth को हम यहाँ पर show कर देते हैं, ठीक है, तो plinth थोड़ा सा मैं बाहर दिखाने वाला हूँ, इस हमारे wall के, तो मैं plinth के लिए यहाँ पर polyline draw करूँगा, pl for polyline, pl enter, और मैं क्या करूँगा, यह जो है, हमारे room के corners, outer corners, इन पर click करता हूँ, यहाँ पर accurate, यहाँ पर end कर देना है, तो polyline से हमने draw किया, क्यों draw किया इसे polyline से, ताकि हम एक click में 4 लाइन से लेक कर पाएं, और इस लाइन को हम offset कर पाएं, तो इसको offset करेंगे, O for offset, O enter, यहाँ पर मैं just यहाँ पर 4 inch का offset यहाँ पर मैं ले लूँगा, 4 inch, enter, तो बाहर की तरफ 4 inch, escape, अब अंदर का जो हमने polyline draw किया था, इसको select करके आपको delete कर देना है, रखने की ज़रूरत नहीं है, तो इसे मैंने delete कर दिया, तो यह plinth मेरा, outer side में मैंने एक दिखा तो यह plinth हमने draw किया है, इसको मैं dark नहीं दिखाऊंगा, इसको मैं एकदम faint में दिखाऊंगा, तो मैं क्या करता हूँ, इसको select करके, यहाँ से पहले तो color change कर लेता हूँ, और इसका जो है, जो darkness है, line की, वो मैं 0.15 रख देता हूँ, 0.50 mm, ओके, तो यह हमारा plinth projection आ गया और भी अगर चीज़े आपको दिखानी है, slap projection दिखाना है, तो वो भी दिखा सकते हैं, तो इसी तरह से slap projection यहाँ पर आजाएगा, over offset, अंदर का polyline तो हमने delete कर दिया, actually, अगर slap projection लेना है, तो अंदर का polyline आपको रखना चाहिए था, तो मैं क्या करता हूँ, एक polyline again में draw कर लेता हूँ, हमें ज्यादा time नहीं लगेगा, तो यह हमारा चारो तरफ से मैंने draw किया, इसको अब मैं offset करता हूँ, for offset, मैं 2.5 feet जो है, यहाँ से slap को बाहर दिखाऊँगा, 2.5 feet, enter, तो मैं इस polyline को बाहर की तरफ 2.5 feet रख देता हूँ, escape करूँगा, और यह जो है, इसको म है, उपर की तरफ का हमें नजर नहीं आएगा, और इसकी darkness में मैं थोड़ी कम कर देता हूँ, इसका color हम यहाँ पर yellow कर देता है, ठीक है, तो यह हमारा हो गया slab projection, यह हो गया हमारा plinth projection, और यह हमारा हो गया छज्जा, यह सारी चीज़ें हमने लगभग draw कर दी है, बस wall जो अब h enter करते ही, यहाँ पर आपको types मिल जाएंगे hatching के, यहाँ पर अगर आप इस arrow पे click करते हो, तो यहाँ पर अलग-लग types मिलेंगे, तो हमें यहाँ पर इस type का unc31 select कर लेना है, आप चाहो तो यहाँ से color भी इस hatching का select कर सकते हो, तो मैं देखता हूँ कोई light color मैं यहाँ से इसको कम कर दूगा, इस तरह से आपको just under click करना है, याद रखिए बाहर की तरफ click नहीं होना चाहिए, hatching में आपको problem आएगी अगर आपका कहीं पर भी line open है, पूरी तरह से close होना चाहिए, तभी आपको कोई भी problem नहीं आएगी, ठीक है, तो hatching कर दिया हमने, escape करता हूँ म है, अब इस hatching को select करता हूँ, इसको मैं थोड़ा darkness इसकी कम करनी है, select करने के बाद यहाँ पर मैं जाता हूँ home, और यह जो layer है, इसको मैं कर देता हूँ 0.9, तो darkness मैंने इसकी कम कर दी, अब देखिए हमारे walls जो है, यह perfectness रा रहा है, तो hatching को ज़्यादा dark नहीं दिखाना है, याद रखिए, यह सारी चीज़े हमारी हो गई, देखिए, अब यहाँ पर थोड़ा text add कर देते हैं, ताके हम यहाँ पर room की size और door window के sizes यहाँ पर डाल पाए, तो इसके लिए मैं यहाँ पर text यूज करूँगा, mtext shortcut है, empty, mtext, multiline text, enter, अब एक box draw करना है, यहाँ पर इस single room, या फिर office रख सकते हो, office, single room है, तो office में रख देता हूँ यहाँ पर, enter करता हूँ, नीचे की तरफ, इसकी size हम डालेंगे, size डालेंगे 15, 15 feet का symbol डाल देना है, by into 12 feet, ओके, तो horizontal पहले और vertical बात, अब इसे select करेंगे, और यहाँ पर center कर देंगे, center करने से यहाँ पर यह center म तो यह फिलाल, धाई इंच का है, मैं 5 इंच रख के देखता हूँ, enter, थोड़ा और बढ़ाते हैं, इसको 7 इंच करते हैं, enter, ठीक है, यह perfect लग रहा है मुझे, और अगर इसे color देना है, तो यहाँ से आप इसे color भी ड्रक सकते हो, no problem, तो यह हमारा office आ गया, ठीक है, और भी हमें यहाँ पर text की जरूरत है, तो मैं यहाँ पर again text ले लेता हूँ, empty shortcut, empty enter, click करके यहाँ से एक ऐसे draw करूँगा, छोटा सा box, और यहाँ पर लिख दिऊँगा, w, w capital में रखता हूँ, यहाँ पर side में click करता हूँ, इसकी size मुझे छोटी लग रही है, मैं इसे double click करके इसको edit कर सकता हूँ, double click, edit हो गया, अब इससे select करूँगा, यहाँ से हम रख देंगे, यहाँ पर 5 inches, okay, side में click, अगर इसका font अगर आपको change करना है, तो double click करके आप select कर सकते हो, यहाँ से देखिए, यह font भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे सारे, color, font, सारी चीज़े हैं, bold, italic, जो भी चाहिए, आप यहाँ से कर सकते हो, इसको मैं click करके थोड़ा सा इसकी position change कर सकता हूँ, select करेंगे और click करके drag करेंगे, click hold करने से drag होता है, click and click hold, इस तरह से आप move कर सकते हो, तो यह W आ गया, इसका color भी अगर आप यहाँ से select करोंगे, तो यहाँ से आप इसका color भी set कर सकते हो, ओके, तो यह color में रख देता हूँ, और इसे copy कर लेता हूँ, अब copy करने के लिए select करेंगे, co enter, base point दे देंगे यहाँ पर, और ortho off रखना होगा इसके लिए, नीचे आके यहाँ से click करेंगे, ortho off, यहाँ पर एक click, यहाँ पर एक click, यहाँ पर एक click, same size के window है, इसलिए हमें W की ही जरुरत पड़ेगी, अलक size के window होगे, तो W1, W2 का भी आप use कर सकते हैं, door भी है यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर भी एक text रख देता हूँ, escape करता हूँ, और इस text को मैं यहाँ पर D कर देता हूँ, D for door, या फिर MD main door, तो इस तरह से window का भी हमने यहाँ पर text यहाँ पर चाहो तो यहाँ पर जो हमने प्लिंद दिखाया है और slap projection दिखाया है, इनका भी text यहाँ पर लिख सकते हो, बत इनका text किस तरह से लिखेंगे, यह देख लीचे, तो इनके text के लिए आपको यहाँ पर use करना है, देखिए, multi leader, तो multi leader को किस तरह से use करेंगे, multi leader यहाँ पर option ह साथ text दिखाना है, arrow के साथ text दिखाना है, तो आपको multi leader का use करना होगा, तो MLD shortcut है, enter करता हूँ, यहाँ पर बताएगा आपको specify leader arrowhead location, arrowhead location समझो मुझे इस slap का डालना है, तो मैं इस तरह से click करूँगा, और देखिए, ortho off है, और इस तरह से देखिए, यह आपको text की position डालन है, तो हम यहाँ पर डाल देते हैं, 2 feet 6 inch, 2 feet 6 inch slab, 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 slab projection, तो इस तरह से आप 2 feet 6 inch slab projection, इस तरह से दिखा सकते हो, side में click यह हो गया आपका, इसके थोड़े से मैं यहाँ पर color change कर लेता हूँ, यहाँ से, green कर सकते हो, yellow कर सकते हो, no problem, yellow तो line है, तो हम कुछ और रख देते हैं, इसका, करके control plus one प्रेस करना है, control plus one आपको याद होगा, properties के लिए use होता है, shortcut, control plus one नहीं करना है, तो select करके right click किजिए, simple properties यहाँ पर दिखाई दे रहा है, leader का देखिए, सारे settings आ जाएंगे, arrow head size यहाँ पर आ जाएगा, तो arrow head size आप यहाँ पर 5 कर सकते हो, 4 कर सकते हो, text के भी size यहाँ पर आपको मिल जाएगा, text का style, text का size, क्या text है, सारे settings आपको properties palette में मिल जाएगे, अब मैं यहाँ पर close कर देता हूँ, मेरा size यहाँ पर सही है, तो leader हमने use कर लिया, अब मैं again एक और लेता हूँ, हमारे plinth projection के लिए, तो MLD shortcut है, multi leader, click करूँगा, enter करूँगा, अब यहाँ पर first click करना, arrow head, और तो सिर्फ off रखिए आप, यहाँ पर एक click करेंगे, यह आ गया देखिए, अब यहाँ पर हम लिखते हैं, plinth projection, तो plinth projection यहाँ पर dimension भी डाल देता हूँ, 0.1, sorry, 4 inch, 4 inch का यहाँ पर plinth projection है, अब यहाँ पर जो color है, same हमें इसमें भी apply करना है, तो एक तो हम सारे settings, again apply कर सकते इसमें, बट मैं एक match properties यूज़ करूँगा, shortcut है MA, MA shortcut है match property, MA enter, first वाले object पर click, and second वाले object पर click, जो first object का type होगा, settings होगे, वो सारे इसमें apply हो जाएंगे, तो इस तरह से आप कर सकते हो, इस्तमाल और match property का इस्तमाल, तो यह सारे चीज़े हमने यहाँ पर दिखा दी है, यहाँ पर एक चीज़ और plan में दिखाना बहुत ज़रूरी होता है, वो है direction, direction आपको दिखाना ज़रूरी है, तो मैं यहाँ पर एक triangle draw कर लेता हूँ, line का use करूँगा, L for line, L enter, और कुछ इ एक arrow अंदाजे draw कर लेता हूँ, actually यह readymade हमें मिल जाते हैं, काफी ज़्यादा quantity में available होते हैं, तो एक line draw करता हूँ, horizontal, यहाँ से एक line, vertical और यहाँ से यहाँ तक एक line, space, यहाँ से यहाँ तक एक line, इसको delete करेंगे, बस इतना समय रखूँगा, h4 hatching कर दूँगा, h4 hatching, solid hatching ले लूँगा, यहाँ से एक solid red color की hatching में apply कर देता हूँ, इसके अंदर escape, अब text यहाँ से copy कर देता हूँ, select co for copy, यह मैं इस तरह से यहाँ पर रख लूँगा, और यहाँ पर north अगर उपर की तरफ है, तो north दिखा दूँगा, south अगर उपर की तरफ है, तो यहाँ पर south दि मैं आपर simple north दिखा देता हूँ, तो हमने यहाँ बर direction भी दिखा दिया, अब यह हमारा plan लगभग complete है, अब हम इसमें क्या का सकते हैं, इसके elevation की तरफ जा सकते हैं, elevation हम इसमें बना सकते हैं, यह हमारा plan देखिए, completely ready हो चुका है, आप भी इसको practice ज़रूर करें अपने computer में इसी तरह से, एकदम simple steps मैंने आपको बताया है, कोई भी problem आएगी, आप comment करके हमें पूछ सकते हो, next video में हम इसका elevation देखेंगे और उसके बाद इसका section भी देखेंगे, तो इस video में इतना ही मिलते हैं, next video में